नमस्कार, मैं Rakesh Kumar, assistant professor Bhagwan Adinath college Lalitpur से। अ, हम लोग बीएड सेकेंड ईयर का पेपर पढ़ रहे हैं, first paper historical perspectives of Indian education. इसका सेकेंड यूनिट स्टार्ट किया था हम लोगों ने, कल तक पढ़ रहे थे। अ, इसमें मैकाले मिनट्स हमारा कल तक हो गया था, फिल्ट्रेशन थ्योरी हो गई थी। उसके बाद हम लोग आज नया चर्चा करेंगे बेंटिक प्रस्ताव का, बेंटिक रेजोल्यूशन। बेंटिक प्रस्ताव जो है ये ब्रिटिश सरकार के गवर्नर जनरल विलियम बेंटिक के नाम से जाना जाता है। इन्होंने ही इसको प्रस्ताव पारित किया था, दिया था इन्होंने। सात मार्च 1835 को ये प्रस्ताव इनका पारित हुआ था। इसमें क्या किया था, जब ये Lord William Bentinck governor general बन के भारत आए थे तो इनके साथ कानूनी सलाहकार के रूप में मैकाले आया था भारत में। और जो विवाद चल रहा था प्राच्य पाश्चात्य भाषा का और एक लाख रुपए की धनराशि खर्च करने का, उस समय की जो 1813 के आज्ञा पत्र के विवाद था उसके सुलझाने के लिए ही ये लोग इंडिया आए थे। तो जो 1813 में ये इस विवाद को सुलझाने के लिए ये लोग इंडिया आए थे और इसमें बेंटिक ने इसका पूरा अध्ययन किया, मैकाले की रिपोर्ट का अध्ययन किया और जो बेंटिक थे वो बड़े उदार प्रवृत्ति के थे, अच्छे स्वभाव के आदमी थे और वो नहीं चाहते थे कि भारतीयों पे ज़बरदस्ती अंग्रेजी थोपी जाए, उनकी भारतीयों को उनकी भाषा के माध्यम से ही शिक्षा दी जाए, ऐसा उसे भारतीयों से सिंपैथी थी। आ, लेकिन एक इसमें एक, एक जगह एक चर्चा आती है कि मैकाले जो है एक बार इसको बेंटिक को रात में शिकार के लिए ले गए और शिकार में वहीं शिकार किया और शराब पी और उसके शराब के नशे में बैंड मैकाले ने बेंटिक से जो है उस अपने विवरण पत्र पे साइन करा लिए और ये बेंटिक प्रस्ताव पारित हो गया। <clears throat> तो और इसमें उन्होंने बताया कि 1813 का आज्ञा पत्र, इसकी चर्चा की। 1813 के आज्ञा पत्र में भ्रामक प्रावधान था कि जो कन्फ्यूज़न थी कि जो राशि है वो कहाँ खर्च की जाए एक लाख रुपए की। आ, दूसरा इसका कारण था, इसमें बताया गया है कि प्राच्य पाश्चात्य विवाद था, जो विवाद उग्र हो गया, आ, जिसको सुलझाने के लिए मैकाले का भारत आगमन हुआ। नेक्स्ट इसमें बताया गया, इसमें लॉर्ड मैकाले ने फिल्ट्रेशन थ्योरी का सिद्धांत दिया कि हमें यहाँ पे सिर्फ उच्च क्लास के लोगों को पढ़ाने की ज़रूरत है, निम्न क्लास के लोगों को ना पढ़ाया जाए, क्योंकि निम्न क्लास का एरिया बहुत ज़्यादा है, इन, इनको पढ़ाने में समय श्रम बहुत ज़्यादा लगेगा और जो टॉप क्लास के लोग हैं ये सीमित संख्या में है, इन्हें आसानी से सिखाया जा सकता है। और अगला फिर उसने मैकाले ने अपना विवरण पत्र दिया, मैकाले विवरण पत्र।
और इसके द्वारा फिर ये बेंटिक प्रस्ताव आज हम जिसकी चर्चा कर रहे हैं। और लास्ट इसका पॉइंट इसका है कि अंग्रेजी पर आधारित भारतीय शिक्षा कंफर्म इसने अब बेंटिक ने कर दी। तो बेंटिक के प्रस्ताव ये यहाँ तक हमने पूरा घटनाक्रम इस पे चर्चा की। और इसके बाद बेंटिक जो का जो प्रस्ताव है उसमें उन्होंने घोषणाएं की, फाइनली घोषणाएं कर दी। सबसे पहले तो कि अंग्रेजी के माध्यम से ही शिक्षा दी जाए, ये कंफर्म पहली बात, पहली घोषणा। दूसरा उन्होंने कहा कि ब्रिटिश सरकार का जो मुख्य लक्ष्य है भारतीयों में यूरोपियन साहित्य और विज्ञान का प्रसार करना, यहाँ के लोगों को यूरोपियन साहित्य और विज्ञान का प्रसार करा जाए, जिससे यहाँ के लोगों में भी वैश्विक स्तर की ज्ञान डेवलप हो, वैश्विक स्तर का ज्ञान ये लोग जानें। दूसरा घोषणा बेंटिक की दूसरी घोषणा इसमें रही है कि 1813 और 1833 में प्रदत्त जो समस्त धन है उक्त उद्देश्य पर ही व्यय किया जाएगा, इसके अलावा इस इस धन को और किसी व्यय पे खर्च नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट उसने कहा, अगली घोषणा की तीसरी, उसने कहा कि भारत में जो प्रचलित परंपरागत जो शिक्षण संस्थान हैं वो संस्थाएं बंद नहीं की जाएंगी, वो पूर्ववत चलती रहेंगी, उनको किसी प्रकार का कोई रोक टोक उन पे नहीं की जाएगी। तो ये थोड़ा सा ठीक रहा लोगों के लिए। और नेक्स्ट इसमें बताया गया, अगली घोषणा बताई बेंटिक प्रस्ताव में कि बचे हुए जो धन का इस सारे कामों से कामों से जो भी राशि बचती है, जो भी धन बचता है, उस धन का प्रयोग अंग्रेजी भाषा, अंग्रेजी साहित्य, विज्ञान इस पर व्यय किया जाएगा और अंग्रेजी का सॉरी भाषा का माध्यम अंग्रेजी ही होगा कंफर्म। ये बेंटिक प्रस्ताव रहा। बेंटिक प्रस्ताव की चर्चा हम लोगों ने की। आज के लिए इतना ही। इसके आगे हम लोग कल चर्चा करेंगे, कल नया कंटेंट लेके आएंगे और मैं समझता हूँ आप लोग इसको अच्छे से पढ़ रहे हैं। और एक और मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, देखिए इस तरह अभी वैश्विक स्तर की समस्या महामारी चल रही है, कोरोना वायरस, इससे हम लोग ज़रूर बचाव करें सब लोग, और सोशल डिस्टेंस मेंटेन किए रहें, घर से बाहर अनावश्यक ना निकलें, अकारण ना निकलें, बहुत ही ज़रूरी हो तो मास्क लगा कर निकलें और जब घर से बाहर से घर आएँ तो साबुन से हाथ ज़रूर धोएं और स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। इसी शुभकामनाओं के साथ आज का वीडियो ख़त्म। कल से नया कंटेंट लेके प्रस्तुत होंगे। धन्यवाद।